नमस्कार और आदाब। आज शनिचर अप्रैल के 30 तारीख पेश है आपके लिए Saat Din के खबरें। कार्यकर्ता जो है, मजदूर जो है, medewerkers Economische Controle Dienst का पिछले हफ्ता कुछ कंट्रोल के काम किए हैं। ये सब खोजबीन करने के लिए कुछ दुकानों में किए गए हैं। रिसोर्ट Welgelegen, Weg naar Zeeper और भी Sir Winston Churchill Weg में। यहाँ पर पता चला है कि दुकानदार जो है बहुत से ऐसे overtreding करते हैं। Prijsopdrijving, चीज़ें सामान जो दुकान में है और महंगा दाम में लोग बेचते हैं। Vervallen Producten जो है ये सब अलग से रखा गया है, लेकिन अभी तक लोग इसे नहीं फेंके हैं। और साथ में भी कहा गया है कि यहाँ पर लोग जो है कुछ तराजू के साथ लोग काम करते हैं जो एक नहीं हुआ है। तो ये कुछ overtredingen है। तो Economische Controle Dienst के जो कार्यकर्ता है इन लोगों को सावधान दी किए हैं और चेतावनी भी दिए हैं और इन लोगों से कहा गया है, गुजारिश किया गया है Wet Economische Delicten के ख़िलाफ़ काम नहीं करने को या इसका उल्लंघन नहीं करने को। हम आपको बता दें कि कुछ ऐसे Producten जो सामान दुकान में था इस पर दाम नहीं लिखा गया था, तो ये सब Producten जो है ये कब्ज़े में लिया गया है। ये कंट्रोल टीम जो है Economische Controle Dienst का, ये सब आगे भी ये कंट्रोल का काम करने वाले हैं। ऐसे मिनिस्टर रेशमा कुलदीप सिंह जो Economische Zaken, Ondernemerschap और Technologische Innovatie का नया मिनिस्टर अभी हाल ही में बिठाया गया है। इससे पहले ये Arbeid का मिनिस्टर था। तो ये बातचीत किए हैं इस हफ्ता में भी Winkelverenigingen के साथ और इन लोगों से बातचीत हुआ है Regulering के बारे में basisgoederen का। और ये Winkeliersvereniging जो है इन लोगों से भी मदद का मांग किया, किया गया है ये Regulering के वास्ते। Supermarkthouders से गुजारिश किया गया है कि जो basisproducten है, eerste levensbehoeften है, ज़रूरी सामान जो है जो हर एक को ज़रूरी पड़ता है, ये सामान जो है एक ही जगह पर एकत्र रखने के लिए, ये ताकि कंज्यूमेंट के वास्ते जो लोग वहाँ पर जाएंगे ख़रीदारी करने के लिए और आसान रहेगा, और कंट्रोल करने के वास्ते Economische Controle Dienst के वास्ते भी इन लोगों के काम भी आसान रहेगा। ये जो basisgoederen का ordening लोग चाहते हैं, सरकार चाहते हैं supermarkten में, supermarkten को, दुकानदारों को एक महीना का समय, एक महीना का मुहूर्त इसके लिए दिया गया है और ये है मई के पहली तारीख से लेकर जून के पहली तारीख तक।
Supermarkten जो है ministerie के तरफ से इन लोगों को हर दो हफ्ते पर हर दो हफ्ते पर एक प्राइस लिस्ट मिलेगा, maximale prijzen इस पर लिखा जाएगा basisgoederen का। और ये जो है, ये लिस्ट जो है दुकान में इन लोगों को चिपटाना चाहिए ताकि कंज्यूमर जो है इसे देख सके और ख़ुद कंट्रोल कर सके कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा महंगा दाम में सामान नहीं बेचा जाता है, प्राइस opdrijving के बात नहीं है। एक दूसरा बात जो मिनिस्टर कही है वो ये है कि geëikte weegschaal, goedgekeurde weegschaal, तराजू जो हर दुकान में नहीं होते हैं। तो controle werkzaamheden, जब कंट्रोल का काम होगा और ये overtreding पता चलेगा तो ज़रूर इसके लिए maatregelen रहेगा। Ministerie van Economische Zaken भी ये कुछ तरीका इस वक्त तलाश कर रहे हैं। ये basisgoederen का जो लिस्ट है ऐप के ज़रिए या एसएमएस के ज़रिए जनता तक पहुंचाने के लिए, ताकि ये लिस्ट आपके मोबाइल टेलीफोन में रहे और जब आप दुकान में ख़रीदारी करने के लिए जाएंगे तो ये आसानी से लिस्ट आप देखकर दुकान का दाम जो है vergelijk कर सकते हैं और आपको तुरंत पता चल जाएगा कि और महंगा दाम में सामान आप ख़रीदेंगे तो आप दूसरा चॉइस कर सकते हैं या ये ख़बर आप Economische Controledienst तक भी पहुंचा सकते हैं। अनेक winkeliersverenigingen जो है जिसके साथ बातचीत हुआ है, इन लोगों से मदद का मांग किया गया है और ये सब कहे हैं कि इसमें ज़रूर ये सब अपना मदद देने वाले हैं। लेकिन ये winkeliersverenigingen जो है, दुकानदारों जो है, ये सब भी कहे हैं कि इन लोगों की कुछ ख़ास मुश्किलात है। इस बारे में ministerie की तरफ से मिनिस्टर ने कहा है एक werkgroep ठहराया जाएगा और इसमें हर vereniging का एक vertegenwoordiging रहेगा। हर फटी हर winkelier की तरफ से, हर vereniging की तरफ से एक शख्स इसमें बैठक लेगा और जो मुश्किलात है इस बारे में लोग बातचीत करेंगे और हल भी तलाश करेंगे। एक हादसा बीते हुए मंगर को हुआ है मार्टिन लूथर किंग weg में और इस हादसे से क्लाइट पोकी 40 jaar 40 साल का एक आदमी का देहांत हो गया है। जब यह हादसा मंगर को हुआ है मार्टिन लूथर किंग weg जहां ब्लॉवर मेर है, इसके आसपास में अभी तक नहीं पता है कैसे इस आदमी का गाड़ी जो है ये उलट गया है। हो सकता है ये गाड़ी का जो besturing है, गाड़ी हाँक रहा था और कंट्रोल खो दिए है तो यह हादसा हुआ है। गाड़ी जाकर एक ABS mast से टकराया है, ABS paal से टकराया है और उलट गया है। यह आदमी घायल अवस्था में इनको लोग हॉस्पिटल ले गए हैं Spoedeisende Hulp Academisch Ziekenhuis में और ये पता चला है कि बुध को इसका देहांत हो गया है। ये बहुत अफसोस की बात है। पुलिस Openbaar Ministerie के खोजबीन करने के बाद जो ये Openbaar Ministerie इजाज़त दिए है लाश इनके परिवार को देने को।
एक स्त्री, एक औरत का देहांत, इसका हत्या हुआ है। इसका हत्या, इनका कत्ल हुआ है और ये सड़सठ साल का zevenenzestig jaar का नज़ीरन यंकी। पुलिस ब्यूरो क्वाता का इनको खबर मंगर को मिला है सुबह के समय कि एक लाश पड़ा है। यह है आंद्रे शिव कुमारी लान सोफियास लुस पर। जब पुलिस वहाँ पर गए हैं तो वहाँ जो सड़क के किनारे जंगल में ये लाश मिला है और ये बताने की बात है कि ये लाश जो है नंगा था, कपड़ा इनको, इनका कपड़े नहीं थे और साथ में इसके बदन पर जो निशान पाया गया है तो इससे साफ पता चलता है कि इसका कत्ल हुआ है। एक डॉक्टर को जो हमेशा ज़रूरी है, ऐसा होना चाहिए कि एक डॉक्टर को लोग बुलाए हैं देखने के वास्ते और डॉक्टर ये कहे हैं कि इसके देहांत हो चुके हैं। ये लाश openbaar ministerie के कहने पर ये obductie के वास्ते, सेक्सी के वास्ते कब्जे में लिया गया है। खोजबीन हो रहा है Afdeling Kapitale Delicten के ज़रिए। पुलिस का अभी तक कोई गिरफ्तार नहीं हुआ है, लेकिन साफ सी बात यह है, पुलिस ने बताई है कि इस औरत, इस स्त्री का हत्या हुआ है। इलाका कोरोनी के लिए इस हफ्ता खुशखबरी आई है। Medisch Centrum जो RGD का है इलाका कोरोनी में, यहाँ पर एक दूसरा एम्बुलेंस इन लोगों को मिला है इस्तेमाल करने के लिए, अपना काम करने के लिए। Minister अमर रामाधीन, Volksgezondheid का मिनिस्टर जो है, मंगर को इस गाड़ी का या एम्बुलेंस का चाबी दिए है RGD का डायरेक्टर निशिता गयादीन को। Districtscommissaris Winter जो कोरोनी का districtscommissaris जो है, ये कहते हैं कि कोरोनी के लिए एक दूसरा एम्बुलेंस बहुत ज़रूरी था ये काम करने के वास्ते और लोगों का काम और सहल करने के वास्ते, और इस बात से लोग काफ़ी खुश हैं। न सिर्फ काम और बेहतर होगा लेकिन गारंटी भी रहेगा और बेहतर सर्विस के वास्ते, dienstverlening के वास्ते इस इलाका में, और भी न सिर्फ कोरोनी लेकिन Oost-West verbinding पर भी कुछ हद तक। ये delegatie Volksgezondheid का और RGD का इस मौके से भी लोग फ़ायदा उठाए हैं और वहाँ जो पोली है Medisch Centrum पर, वहाँ एक rondleiding के लिए लोग गए हैं, वहाँ पर देखने के लिए कि क्या मुश्किलात है। कुछ प्रस्ताव इन लोगों के सामने रखा गया है अपग्रेडिंग के वास्ते ये Medisch Centrum का। इस बारे में बातचीत होगा और ये देखा जाएगा कैसे ये मांग जो लोगों का है ये पूरा हो सकता है। आगे में कहा गया है बातचीत होगा गारंटी के वास्ते दवा के लिए कि वहाँ पर हमेशा दवा मौजूद रहे लोगों के वास्ते। और ये भी बात सामने लाया गया है कि sneltesten और bloed- en urineonderzoek के वास्ते वहाँ पर लोगों को बहुत से ऐसे सामान की ज़रूरत है अपना काम ठीक तौर पर करने के वास्ते।
तो पर्सोनेल इस बारे में बातचीत किए हैं कि क्या मुश्किलात है, कौन से knelpunten है। तो बातचीत हुआ है और कुछ afspraken भी बनाया गया है उस मौके पर कि यह एम्बुलेंस किस तरह से इस्तेमाल होगा और कैसे काम होगा। और बात भी हुआ है एक Relatieschema के बारे में डॉक्टर का इस पोली पर। इस वक्त वहाँ पर सिर्फ एक huisarts है, एक arts है, एक डॉक्टर है और ये काफ़ी नहीं है पूरा इलाका कोरोना के वास्ते। कोरोना वायरस जिसके बारे में पिछले दिनों में रोज़ाना चर्चा हो रहा था, हर हफ्ता भी cijfers इस प्रोग्राम में आपको दिया जाता था। हम आपको बता दें कि पिछले कुछ हफ्तों से बिल्कुल कोई actieve gevallen Suriname देश में पता नहीं चलता है। एक आपको पता है कि versoepeling maatregelen का भी आई है और versoepeling होने के बावजूद भी कोई ज़्यादा ziekenhuisopnames या besmettingen ये पता नहीं चला है। Ministerie van Volksgezondheid ये खुशखबरी दिए है। मिनिस्टर रामाधीन Volksgezondheid का कहते हैं कि यह खुशखबर ज़रूर है, लेकिन हमें सावधान रहना चाहिए, इस बात से वाकिफ़ रहना चाहिए कि यह वायरस जो है ये अभी तक गया नहीं है, यह अभी तक है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं है और अगर आप अपने आप का हिफाजत नहीं करेंगे तो यह फिर से आ सकता है। इस पर लोगों को गौर करना है। Mondkap ये कहते हैं कि अभी तक ज़रूरी है, अगर ज़्यादा लोगों के बीच में आप रहेंगे, वहाँ पर ventilatie नहीं है तो यह mondkap ज़रूरी है। अभी तक लोगों से कोशिश करना कुछ दूरी बनाए रखने के लिए। वैसे ये मिनिस्टर ने कहा है कि अब तक advies भी दिया जाता है लोगों को जाकर vaccineer करना है। अगर आप vaccineer करवा चुके हैं तो बूस्टर prikje भी आप जाकर लीजिए, ये आपके हिफाजत के वास्ते, आपके सुरक्षा के वास्ते रहेगा। अगर आप बीमार होंगे तो भी तो उतना ज़्यादा klachten नहीं रहेगा, milde klachten रहेगा और जल्द ही आप फिर ठीक हो जाएंगे। तो ख़ास तौर पर लोगों को पुकार किया जाता है vaccineer करने को, जिन लोगों को onderliggende klachten है जैसे bloeddruk, suikerziekte, hart- en longklachten जो है, तो इन लोगों से गुजारिश किया जाता है कि जाकर vaccinatie आप ज़रूर लीजिए। ये हम आपको बता दें कि मिनिस्टर ने कहा है कि दुकान इत्यादि जब आप जाते हैं तो मास्क करके वैसे mondkap की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप समझते हैं कि ज़रूरी है तो ज़रूर अपने बचाव, अपने हिफाजत के लिए आप ज़रूर ये mondneus लगा लीजिए। हम आपसे बता दें कि जनता से भी गुजारिश किया जाता है mondkapje ज़रूर पहनने को। अगर आप बीमार हैं, सर्दी, बुखार, खांसी इत्यादि है तो mondkap ज़रूर आप पहन लीजिए। ये दूसरे को बचाने के वास्ते, दूसरों को तकलीफ़ आप मत दीजिए। तो अगर griepklachten है तो आप mondkap के साथ चलिए। आपसे गुजारिश किया जाता है जहाँ पर बीमार लोग हैं उन लोगों को आप देखने के लिए मत जाइए, उन लोगों के करीब मत जाइए और अस्पताल में भी bezoek के वास्ते आप मत जाइए और लोगों से आप दूरी बनाए रखिए। Drukke plekken जो है, जहाँ पर ज़्यादा लोग हैं, अगर आप बीमार हैं तो वहाँ पर आप मत जाइए। जहाँ पर आपको खुद लगता है कि आप बीमार हो सकते हैं, वहाँ पर इतना ज़्यादा भीड़ है, ज़्यादा लोग एकत्र हुए हैं और ventilatie नहीं है, तो अपने बचाव के वास्ते आप वहाँ या तो मत जाइए या अपना mondneus आप मत भूलिए। Mohana regels, जो algemene regels है, वो अभी तक लागू है। एक अफसोस की बात है जो मैं आपको बताना चाहती कि एक tiener लगभग दो हफ्ते से एक चौदह साल के लड़की जो है ये लापता है। Hoofdbestrijding Zware Criminaliteit Police का जो है एक opsporing रखे है ये चौदह साल के वीराइशा महादेव सिंह के। वीराइशा महादेव सिंह जो है ये इतवार अप्रैल के 10 तारीख सुबह के समय चार बजे घर से निकली है और वापस नहीं आई है। KPS अपना informatie में ये बताई है। अगर आपको इस लड़की के बारे में कोई जानकारी है, आपको पता है ये कहाँ है या कोई भी जानकारी आप दे सकते हैं, तो गुजारिश है resort Paranam के politie से ताल्लुकात करने को या Centrale Meldkamer 115 या आपके करीब के पुलिस थाना politie post पर आप जाकर ये खबर दे सकते हैं। एक दूसरा अफसोस की खबर इस बारे में यह है कि एक तीन साल का लड़का, एक peuter जो है, ये भी लापता है चंद दिनों से। हेनोके कीना मालेको, ये तीन साल का एक छोटा बच्चा जो है ये भी कुछ दिनों से लापता है और Hoofdbestrijding Zware Criminaliteit जो politie का है इसका भी एक opsporing रखे है। तो अगर आपको पता है इस लड़का के बारे में कुछ, तो Para Rijsdijk के पुलिस को आप ज़रूर तार करके बतला दीजिए या आप Centrale Meldkamer 115 को तार कर सकते हैं या कोई भी पुलिस थाना जो आपके करीब में politie post है वहाँ पर आप जाकर पुलिस को ये जानकारी दीजिए। Visumvrij reizen, सफ़र करना Suriname देश तक बगैर visum के साथ, इसका ऐलान कुछ दिनों पहले minister Buitenlandse Zaken का अल्बर्ट रामदीन के ज़रिए बताया गया था। यह खबर बाहर लाया गया था। लेकिन हम आपको बता दें कि कल से कुछ खबरें बाहर आई है कि यह visumvrij reizen जो एक मई से शुरू होता कि बगैर visum के साथ लोग Suriname देश आ सकते थे, कुछ देशों के लोग, ये अब टाल दिया गया है। कब तक ये नहीं पता है, कब से ये फिर लागू रहेगा ये नहीं पता है। ये bekendmaking जो है, ये ऐलान जो है, ये Surinaamse consulaat जो अम्स्टर्डम पर है वहाँ से पता चला है और SLM भी एक persbericht में इस बारे में चर्चा किए है।
बीबीएस के तरफ से, Buitenlandse Zaken की तरफ से अभी तक कोई ऑफिशियल खबर बाहर नहीं आई है। यह visumvrij reizen जो है इस बारे में हम आपको बताएं, मिनिस्टर अल्बर्ट रामदीन पेशतर कहे थे ये बीबीएस Buitenlandse Zaken का मिनिस्टर है, लेकिन ऑफिशियल खबर बीबीएस से अभी तक बाहर नहीं आई है। अभी तक नहीं पता है क्यों यह visumvrij reizen टाल दिया गया है और क्यों और कब तक ये दोनों नहीं पता है। सभी categorie passagiers यात्रियों जो है जो visumplichtig है, जिनको visum के ज़रूरी है Suriname देश आने के लिए, आपके पास visum होना चाहिए या एक toeristenkaart या एक ई-visum आप अगर आपके पास है तो आप Suriname देश आ सकते हैं। बहुत से लोग काफ़ी खुश हुए थे यह बात से कि बगैर visum के साथ लोग Suriname देश आ सकते थे, लेकिन यहाँ पर आने पर या overmaking के ज़रिए Suriname देश आने से पहले एक फ़ी आपको भरना था, एक रकम आपको भरना था। इस बारे में और ख़बर रहेगा तो ज़रूर आपको बताया जाएगा। De Nationale Assemblee Panchghar में बीते हुए बीफे को 29 algemene stemmen vote के साथ wet reisdocumenten goedkeur हुआ है, पास हुआ है। इसका मतलब ये है कि सरकार को अब इजाज़त है ई पासपोर्ट लोगों को देने को, जनता के लिए ई पासपोर्ट बनाने को, और ये होगा opname के ज़रिए, मतलब biometrische Gegevens और elektronische Eigenschappen के आधार पर ये होगा। Behandeling काफ़ी जल्द लोग निपटाए है ये wet का पंचघर में, क्योंकि एनडीपी और बैप फ्रैक्सी जो है इसमें हिस्सा नहीं लिए है, लोग साल में मौजूद नहीं थे, vergadering छोड़कर चले गए थे। इन लोगों का ये मानना, एनडीपी और बैप फ्रैक्सी का ये मानना था या मानना है कि ब्रोकोपोंडो का जो समस्या है wateroverlast का, वहाँ पर काफ़ी जो जगह है पानी के नीचे आ गई है और वहाँ के जनता को मदद के ज़रूरत है। ये और अहम है और मायने रखता है, ये इतना ज़रूरी नहीं है इस वक्त इस वक्त पर ये wet reisdocumenten के बारे में बातचीत करने को। तो बेप और एनडीपी फ्रक्सी जो है इस wet के गुफ्तगू जब हो रहा था, इस बारे में बातचीत हो रहा था, तो ये सब साल में मौजूद नहीं था। पेशतर Suriname देश में ई I D card जो है ये इंट्रोड्यूसर हो चुका है, ये इस वक्त लागू है, लेकिन अभी तक ठीक तौर से यह काम नहीं करता है जैसे लोग इसे इस्तेमाल करना चाहते थे। वो इसलिए क्योंकि अभी अभी तक एक कर्जा है 6 मिलियन यूएस डॉलर का जो सर्विस bedrijf Flata को भरना है। 6 मिलियन यूएस डॉलर इस bedrijf को भरना है। ये bedrijf कहे है कि ये सब Suriname देश के मदद अब नहीं करेगा, काम नहीं करेगा, अगर इन लोगों का पैसा नहीं मिलेगा तो पूरा जो मदद लोग दे रहे थे इसे रोका जाएगा, और ऐसा अगर होगा तो ई I D जो है ये ख़तरे में आ जाएगा। इसका uitgifte जो है, जो लोगों के लिए बनाया जाता है, ख़तरे में आ जाएगा और ये ई I D अब नहीं बनाया जाएगा। ये मिनिस्टर ब्रोंतो सोमोहार्जो Binnenlandse Zaken का ऐलान किए हैं। वैसे ये जो biometrische Reisdocumenten जो gegevens इस पर है, ये ई I D पर भी है और ई rijbewijzen जो है वो इस पर भी ये जो ई I D के जानकारी जो gegevens है इस पर भी है जनता का। हम ये भी आपको बता दें कि ये wet, ये कानून reis wet reisdocumenten जो goedkeur हुआ है, इससे लोग एक verbeterd elektronisch beheer और reisdocumentenbestand चाहते हैं। जो opname biometrische gegevens का होगा, जानकारी जनता का होगा, इससे identiteitsfraude जो है, identiteitsfraude जो है, जिसमें लुक अलाइक फ्रॉड जो है, लोग कम कर पाएंगे या बिल्कुल हटा पाएंगे। Reisdocumenten जो है, ये हम आपको बता दें, इस reisdocument जो है, ये elektronische Gegevensdrager, जिसमें data, जिसमें informatie है, इसमें opslag होगा और elektronische gegevens जो आपका है, सिर्फ एक documentenlezer के साथ आप इसमें से निकाल सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं। मतलब हर एक के पास ये आपका जो जानकारी रहे ये नहीं रहेगा, सिर्फ जिनके पास एक documentenlezer रहेगा तो ये जानकारी इसमें से लोग पढ़ पाएंगे। ये जो ई पासपोर्ट है, ये इसके लिए अब अगर आप बनवाएंगे तो thousand एक हज़ार SRD आपको भरना है और ये दस साल तक इसका geldigheidsduur रहेगा। जो पासपोर्ट इससे पहले आपको मिलता था, ये vijf jaar पाँच साल के इसका geldigheidsduur था। Minister Albert Ramdin Buitenlandse Zaken से सवाल करने पर इन्होंने कहा है कि यह ई पासपोर्ट का कोई ताल्लुक नहीं है visumvrij reizen के साथ यूरोपा से। सरकार जो है ये अनेक Schengen landen के साथ बातचीत कर रहा है visumvrij reizen के बारे में, visumvrij सफ़र करने के वास्ते। इसके लिए कुछ reisdocumenten में जो ज़रूरी है aanpassing लाना है, बदलाव लाना है, तो ये एक हिस्सा इसका है जो wet goedkeur हुआ है। रामदीन कहते हैं कि दुनिया भर में ई पासपोर्ट जो है लोग इस्तेमाल करते हैं और आगे में जाकर सिर्फ ई पासपोर्ट के साथ काम होगा, तो अगर हम इसके तरफ अभी से कदम रखें तो यह और बेहतर होगा Suriname देश के वास्ते। अनेक CARICOM landen जो है ये सब ई पासपोर्ट का introductie कर चुके हैं, वहाँ पर ई पासपोर्ट के साथ काम हो रहा है, तो हमें भी धीरे धीरे इसको करना चाहिए।
ये commissie जो voorbereiding ये wet का तैयारियाँ किए है, इसका voorzitter Kishan Ramsukul जो है, ये कहता है कि ये ई-पासपोर्ट जो है, इसके साथ Suriname के लोग जो सफ़र करेंगे, इन लोगों के लिए और आसान होगा। Luchthaven पर आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगा, स्कैन लोग करेंगे आपका पासपोर्ट, सभी जानकारी मिल जाएगा। लंबा लाइन में, लंबा रे में खड़े होने की ज़रूरत नहीं है। Douane या immigratie के पास ये luchthavens के मामला वो बताई है, luchthavens के बाद वो किए है, तो फ़ायदा ज़रूर होगा। और ये पासपोर्ट से जो reisdocumenten wet goedkeur हुआ है, इससे वो काफ़ी खुश है। इस commissie जो ये wet का तैयारियाँ किए हैं, openbare behandeling के वास्ते आगे में बैठक लिए है। सुवार्तो मुस्ताजा NDP की तरफ से, मिकवेला सुमार हुर ABOP की तरफ से, ताशाना लोशे NDP की तरफ से, रोनी अलुमा VHP की तरफ से, एबू जोन्स NDP का और श्वन रुई वांग VHP का। ये खबर आखिरी खबर है आज Saat Din में। हम आपसे इजाज़त चाहते हैं, लेकिन इजाज़त लेने से पहले हम कल जो Arbeidersdag है, मज़दूरों का दिन है, तो सभी को शुभकामनाएं, खुशनसीबी, मुबारकबादी हम पेश करते हैं। और आपको पता है माह रमज़ान का महीना चल रहा है और एक दिन और रोज़ा रखना है, वो कल है, सोमवार को ईद उल फितर है। तो माह रमज़ान के मुबारकबादी सभी मुस्लिम भाई बहनों को हम देते हैं। और ईद के मौके पर आप सोमवार को ईद मनाएंगे या मंगर को मुमकिन आप ईद मनाएंगे, लेकिन ईद के मुबारकबादी अभी से सभी मुस्लिम भाई बहनों को दिया जाता है। आप सभी को ईद मुबारक हो। शुक्रिया, नमस्कार और खुदा हाफिज़।
Cloud TV, Cloud TV पर तमाम चैनल्स आपको मिलता है। देखिए, इंडिया, पाकिस्तान या Suriname का चैनल्स है, बॉलीवुड का तमाम चैनल्स है, जिस तरह से B4U है, Sony Asia TV, UK और Direct from India मुमकिन है। पाकिस्तान का बहुत से चैनल्स, जिस तरह से हम टीवी एक्सेट्रा। और Suriname का रेडियो और टेलीविजन प्रोग्राम्स भी आप देख सकते हैं और सुन सकते हैं। सभी मजहबी और धार्मिक प्रोग्राम आप भी देख सकते हैं क्लाउड टीवी पर। इंडिया, पाकिस्तान या Suriname का हो, क्लाउड टीवी आपके लिए है। तमाम रेडियो स्टेशंस Nederland, Suriname, UK, India और पाकिस्तान का। And don't forget, Radio Sangam Den Haag का आपको भी क्लाउड टीवी पर मिलता है। कांटेक्ट कीजिए, तार नंबर है 0031, यानी 6 85 89 08 19। हम दोहरा रहे हैं, 06 85 89 08 19, तार की नंबर है कांटेक्ट करने के लिए। क्लाउड टीवी से आप अपने घर पर मजे उठाइए।